Colors TV का फेमस शो Naagin 6 आखिरकार खत्म हो गया है। तेजस्वी प्रकाश स्टारर इस शो को दर्शकों का बहुत प्यार मिला था, जिसके कारण शो को एक्सटेंड कर दिया गया था, लेकिन आखिरकार अब ये शो अपने मुकाम पर पहुंच गया है। लेकिन Naagin 6 के अंत के साथ ही Naagin 7 की घोषणा भी कर दी गई है। हाल ही में Naagin 7 का नया प्रोमो वीडियो सामने आया है, जिसमें नई नागिन शिव जी की ओर कदम बढ़ाती हुई नजर आ रही है। इस वीडियो में नई नागिन भगवान शिव से बातें करती हुई भी दिख रही है। आपको बता दें कि अब प्रोमो वीडियो देखने के बाद फैंस काफी एक्साइटेड तो हैं ही, लेकिन इसके साथ ही अब वो अनुमान लगा रहे हैं कि शो में आखिरकार नई नागिन कौन होगी। Naagin 7 का प्रोमो वीडियो देखने के बाद जहां कुछ लोगों का कहना है कि वीडियो में प्रियंका चाहर चौधरी नजर आ रही हैं, तो वहीं कुछ लोग मान रहे हैं कि गुम है किसी के प्यार में फेम आयशा सिंह शो में नागिन की भूमिका निभाती हुई नजर आ सकती है। अब यूजर्स इस चीज को लेकर कंफ्यूज हैं, लेकिन साथ ही साथ काफी ज्यादा एक्साइटेड भी हो गए हैं कि आखिर प्रियंका या फिर आयशा दोनों में से कौन होगी नई नागिन। अब इस मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी के साथ एंटरटेनमेंट की दुनिया से जुड़ी हर खबर के लिए mayapuri cut को सब्सक्राइब करें।